Hello friends, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं अच्छे होंगे और फिलहाल हम भी ठीक हैं और आगे भी आप लोग को ब्लॉग में पता चलेगा क्या क्या सिचुएशन है, क्या क्या हुआ है। और फिलहाल सबसे पहले आप लोग को बहुत बहुत thank you, आप लोग को मेरा ब्लॉग अच्छा लगता है उसके लिए बहुत thank you. और फिलहाल अंजलि ने कमेंट करा था, जैसे जब भी मैं कुछ भी सजेस्ट मांगती हूँ, पूछती हूँ मुझे कहाँ से पढ़ना चाहिए, मुझे याद नहीं हो रहा है, समझ में नहीं आ रहा है, उसके लिए सबसे पहले कमेंट आता है अंजलि का, मुझे बहुत खुशी लगता है। फिलहाल आपने लगता है कि पैड बैच लिया हुआ है इसलिए आपको आइडिया है कि कहाँ से पढ़ना चाहिए। फिलहाल मैं कोई भी पैड बैच नहीं ली हूँ और फिलहाल खान सर का आप हमेशा सजेस्ट करती हैं तो उनका वीडियो मैं यूट्यूब पर देखती हूँ, मिलता ही नहीं है, थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा मतलब दस मिनट पंद्रह मिनट ऐसे कर करके सारे के सारे वीडियो हैं, तो कुछ भी अब जो पढ़ना रहता है ढूंढ के मैं वहाँ से देखती हूँ। अच्छा मेरे को भी समझ में आता है खान सर का, बट यूट्यूब पे सारा मिलता नहीं है। शायद आपके पास पैड होगा इसलिए आप फुल देखती हैं, आप पढ़ती हैं तो आपको आइडिया है, लेकिन वही है मैं भी थोड़ा थोड़ा देख के पढ़ रही हूँ उसी से और मेरे को भी सही लगता है और आप सजेस्ट करती हैं उसके लिए बहुत बहुत thank you. और जो भी मेरे न्यू सब्सक्राइबर जुड़ रहे हैं उनको भी बहुत thank you. आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लग रही है इसे सुन के बहुत खुशी मिलता है। तो फिलहाल अब मैं अपनी ब्लॉगिंग कंटिन्यू करती हूँ, जो देख सकते होंगे जो सुबह उठते ही मैं अपना विंडो वगैरह खोली, किचन में गई। सुबह उठते ही मैं, आज छुट्टी का दिन है लेकिन मैं खाना बनाने पहुंच गई क्योंकि बच्चों की तबीयत ठीक नहीं है, बच्चों को जल्दी से नाश्ता पानी करा के मैं फिर दवाई ववाई पिलाऊंगी, फिर अपने लिए टाइम निकाल के पढ़ाई करूँगी, जो इससे बहुत सा काम हो जाता है। जब भी बच्चों की तबीयत ख़राब हो ना तो ये सब काम बढ़ जाते हैं। तो मैं सुबह उठते ही छः बजे ही जग गई संडे के दिन भी, और फिर उसके बाद मैं लग गई थी, नाश्ता पानी बनाई, फिर उसके बाद बच्चों को खिलाई पिलाई, दवाई ववाई सब कुछ, फिर उसके बाद मैं भी अपना पराठा चाय सुबह सुबह ही खा ली, नौ बजे करी। फिर उसके बाद मैं फ्री होकर नहा वहा के बच्चों को नहला धुला के घर के सारे काम करते हुए फ्री होकर उसके बाद बैठ चुकी हूँ अपनी पढ़ाई के लिए। जो फ़िलहाल आज बस ऐसे ही रैंडमली पढ़ने वाली हूँ, कुछ भी टारगेट फिक्स नहीं करी हूँ कि आज मैं क्या पढ़ जाऊँगी दिन भर में, क्योंकि जब भी बच्चों की तबीयत ख़राब होती है ना पूरा शेड्यूल बिगड़ जाता है। तो बस यही है आज का सिचुएशन, आज का study vlog. फ़िलहाल बच्चों के साथ साथ अपनी भी थोड़ा बहुत हेल्थ ठीक नहीं है, मतलब कोल्ड हो गया है जिसकी वजह से ना प्रॉब्लम हो ही जाती है। ये थोड़ा बहुत बीमारियाँ पता नहीं कहाँ से बीच में आ जाती है, जब भी कोई एग्ज़ाम आने वाला रहता है ये सब पकड़ लेता है, जिसकी वजह से डिस्टर्बेंस बहुत ज़्यादा आते हैं। तो फिलहाल अभी मैं करंट अफेयर सुबह सुबह बैठ गई थी पढ़ाई करने के लिए। करंट अफेयर पढ़ी एक घंटा, जो एक टॉपिक एक घंटा एक टॉपिक पढ़ती हूँ, अगर उसमें एक टॉपिक अगर छोटा है कंप्लीट कर गई तो जो पहले का पढ़ी रहती हूँ उसको revision करती हूँ, बस एक घंटा फिक्स रखती हूँ उसके लिए। उसके बाद मैं फिर हिंदी पढ़ने में लग गई हूँ, जो हिंदी पढ़ूँगी अभी पर्यायवाची पढ़ने वाली हूँ आज, तो वो एक घंटा पढ़ूंगी, ऐसा नहीं कि पूरा कंप्लीट कर जाऊँ, लेकिन एक घंटा फिक्स रखी हूँ कि इसको भी पढ़ना है। और अभी इस बुक में ना अभी पूरा मैं कंप्लीट नहीं करी हूँ, छः टॉपिक कम से कम तीन चार कंप्लीट कर चुकी हूँ। तो मैं देखती हूँ कि पूर्वावलोकन से ज़्यादा इसमें क्वेश्चन दिए हुए हैं, तो पढ़ना तो सारे ये सारे बुक है, हल्का हल्का डिफरेंसेस, कुछ शब्द इसमें है तो कुछ उसमें नहीं है, कुछ एक्स्ट्रा इसमें है, ऐसे मिल जा रहे हैं, तो सब revision करते जाएंगे तो अपना ही अच्छा है। तो बस अपनी पढ़ाई तो ऐसे ही कंटिन्यू रहेगी। और आप लोग क्या क्या पढ़ चुके हैं, कैसे तैयारी करें वो ज़रूर बताइएगा। और फिलहाल मेरी स्ट्रेटजी मैं आप लोग के साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ और मेन इंपॉर्टेंट ये है कि revision बहुत ज़रूरी है। revision में मैं ना अभी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पढ़ रही हूँ ज़्यादातर, जैसे टॉपिक जो कर ले रही हूँ या फिर जब भी प्रीवियस ईयर लगा वो टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है तो उसको मैं पढ़ रही हूँ। ऐसे ही बस मैं पी वाई क्यू अब पढ़ते हुए तैयारी कर रही हूँ क्योंकि वही बहुत ज़रूरी है। पूरा एकदम फुल सिलेबस तो याद नहीं हो पाएगा ना, इसलिए। तो फिलहाल अभी मैं अपनी पढ़ाई करी, फिर उसके बाद मैं खाना बनाने आ गई थी, जो सुबह बच्चों को पराठा बना के खिलाई थी। फिर खाना के लिए आज मैं इडली बनाई, जो इडली का शेप मेरा था तो उसमें अच्छा नहीं बन पा रहा था कुकर में, तो इसको मैं केक टिन में डाल के कुकर में ऐसे ही बना दिया, जैसे ढोकला वगैरह बनाते हैं वैसे ही। जो ये सब मेरे बच्चों को ना साउथ का खाना कोई भी पसंद नहीं है, जैसे इडली हो गया, डोसा हो गया, ये सब मेरे को बहुत पसंद है, लेकिन बच्चों को वजह से मैं जल्दी बनाती नहीं हूँ। तो आज सोचिए छुट्टी आए, चलो ज़बरदस्ती उनको खिलाऊंगी। ऐसा रहता है टिफिन में दो तो खाएंगे, नहीं खाएंगे वापस लेके आ जाए, इसलिए मैं कभी टिफिन में ये सब नहीं देती। हमेशा आलू पराठा, गोभी पराठा, पनीर पराठा, ये पराठे वाले ही चीज़ देती हूँ, तो वो बच्चे खा लेते हैं रोटी सब्जी, और ये सब नहीं खाते। तो आज घर पे हैं तो सुबह मैं आलू पराठा बना के बच्चों को दी थी और उसी का स्टफिंग थोड़ा सा बचा के रखी थी, तो इस इडली के बैटर में डाल के फिर इसको मैं अच्छे से बनाई, जो इडली के अंदर भी भर के बनाते हैं। तो फिलहाल वैसा नहीं बनाई, तो ऐसे ही करके बना दी, बहुत अच्छा लग रहा था। इधर मैंने बनाया पीनट्स की चटनी, फिर साथ साथ खाई, बहुत अच्छा लगा। बच्चों को कोई भी पसंद नहीं आता है, ये नहीं खाए मत खाएं, गुस्सा आता है कभी कभी अपने बच्चों पे ही, क्योंकि अपने को जो पसंद है बच्चे नहीं खाते हैं और बच्चों को जो पसंद है वो तो हमें खाना ही पड़ता है, ऐसा हो जाता है। तो फिलहाल ये सब सिचुएशन ऐसा ही रहा दिन भर, बच्चे अपना थोड़ा बहुत आराम हुआ था, फिर खेले, फिर शाम होते थे फिर फीवर चढ़ गया, ऐसा चल रहा है। तो फिलहाल अभी देख सकते हैं डेढ़ बज चुका है, अब मैं बैठ चुकी हूँ अपनी पढ़ाई में। जो बच्चे सो चुके हैं तब जब भी बच्चे सो जाते हैं तो फिर से मैं पढ़ाई में लग जाती हूँ, क्योंकि तबीयत ख़राब है ना तो पढ़ने नहीं देते हैं। हमेशा चिल्लाता है मामा बैठो, पैर दबाओ, हाथ दबाओ। फिलहाल मैं मालिश वगैरह सब कुछ कर चुकी हूँ, फिर भी उनका ये हालत हो जाता है जब भी बीमार पड़ते हैं तो, तो ये सब करना ही पड़ता है और अपना डिस्टर्बेंस हो ही जाता है। बच्चों को देखना बहुत ज़रूरी हो जाता है इस टाइम पर, और बच्चों को हालत देख के फिलहाल अपने आप को भी कोल्ड हो गया तो ये अलग ही प्रॉब्लम चल रहा है, उसे और लगता है कि हाँ फीवर आ गया है, ऐसा सब प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। और ऐसे सिचुएशन में बस मन करता है सोए रहो, कुछ करने का मन नहीं करता है, लेकिन फिर भी हिम्मत बांध के मैं बैठ जाती हूँ अपनी पढ़ाई करने। और बच्चों का भी क्राफ्ट वगैरह बनाना है, अभी उनका भी एक्टिविटी है जो नेक्स्ट डे है, जो अलग ही दिमाग ख़राब हो जाता है, अपनी पढ़ाई छोड़ के उनका भी बनाना पड़ता है। तो सोची हूँ एक दो घंटा पढ़ लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं लगूंगी। तो अभी मैं यूथ से प्रीवियस ईयर पढ़ रही हूँ जियोग्राफी का, उसको पढ़ने के बाद फिर मैं बुक से थोड़ा उस टॉपिक को पढ़ूंगी। जब भी प्रीवियस ईयर पढ़ने के बाद फिर बुक से पढ़ो तो आइडिया मिल रहा है कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बन रहा है, कौन सा हाईलाइट करना चाहिए, कौन सा पॉइंट इंपॉर्टेंट है। ऐसे पढ़ने से थोड़ा मेरे को आइडिया मिल रहा है, ऐसे समझ रही हूँ, कोशिश कर रही हूँ। एकदम जियोग्राफी मुझे बहुत परेशान कर दिया, एकदम इंटरेस्ट नहीं आ रहा है। आप लोग ने कितना सजेस्ट किया फिर भी एकदम मेरा इंटरेस्ट नहीं बन रहा है, बस घुमा फिरा के मेरा दिमाग चला जा रहा है पॉलिटी पे और हिस्ट्री पे। ये दो गो बुक मेरे को बहुत सही लगता है, तो फिलहाल बस यही पढ़ती रह रही हूँ। अभी जियोग्राफी पढ़ लूँगी, उसके बाद फिर बच्चों का क्राफ्ट वगैरह बनाऊँगी, जो फिलहाल उसमें बहुत टाइम वेस्ट हो जाता है, लेकिन करना तो है ना, बच्चे पढ़ रहे हैं, उनकी एक्टिविटी वगैरह सब कुछ देखते हुए करना है। तो बस मेरी ब्लॉगिंग, मेरी पढ़ाई ऐसे ही चल रहा है और ब्लॉग आज छोटा सा ही रहेगा। फिलहाल आप लोग ने कहा कि ब्लॉग डेली डाला करिए, तो कोशिश कर रही हूँ छोटा छोटा ऐसे ही डालने के लिए। जो देख सकते हैं फाइनली ये मैं बना के रेडी कर दी। जो फिलहाल सब करते करते पढ़ाई करते करते बहुत थक चुकी हूँ। अब चलिए मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, बस इतना ही आज के लिए। कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए, पसंद आया तो लाइक भी कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आते हैं तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा और कोई भी क्वेश्चन क्वेरी सजेशन मेरे टिप्स होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखते रहिएगा। जो शाम के बज चुके हैं साढ़े पाँच, जो डेढ़ बजे से मैं लगातार बैठी हुई हूँ। बीच में बच्चे बस थोड़ा बहुत आए, खिलाई पिलाई, फिर उसके बाद पढ़ाई करी थी अपना साढ़े चार बजे, एक घंटा लगा इसको बनाने में।
जो बहुत।
बहुत थक चुके हैं ये सब काम करते करते, पढ़ाई लिखाई करते करते, मन नहीं करा है कुछ भी करने का, फिर भी बच्चों को लेके जाना है नीचे, बच्चे बहुत परेशान कर रहे हैं नीचे जाने के लिए। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक bye bye, thanks for watching, like.